हेलो दोस्तों वाई टेक चैनल में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत करता हूं। दोस्तों WhatsApp चलाते हो ना तो WhatsApp की तीन खुफिया हैक्स ट्रिक के बारे में बताऊंगा जो WhatsApp के अंदर न्यू अपडेट आया है, जिसके बारे में आप सबको नहीं पता होगा। और ये जो दूसरे नंबर का जो ट्रिक है ना दोस्तों, वो सबसे इंपॉर्टेंट ट्रिक है जो आपको जानना बेहद ज़रूरी है यदि आप 2021 के अंदर WhatsApp चलाते हो तो। तो यदि आप जानना चाहते हो कि WhatsApp की तीन ऐसी कौन सी खुफिया हैक्स ट्रिक है जिसके बारे में आप सबको जानना चाहिए, तो वीडियो में पूरा बने रहिएगा और लास्ट तक देखिएगा। मैं आगे बढ़ने से पहले एक छोटी सी काम कर देना है, यदि मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए ना तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा और साथ में ऑल नोटिफिकेशन बेल आइकन को ज़रूर दबाइएगा ताकि आने वाला वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलता रहे। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और कमेंट करके बताना है WhatsApp खुफिया ट्रिक लिख करके, तीन खुफिया ट्रिक लिख करके मुझे सेंड कर देना है। कमेंट करके बताइएगा आपको कौन सा ट्रिक सबसे बेस्ट लगा। शेयर वाले बटन पे क्लिक करके आप अपने फ्रेंड और दोस्तों को इस वीडियो को ज़रूर शेयर कीजिएगा। मैं आपको पहला ट्रिक के बारे में बता देता हूँ। WhatsApp को आप ओपन कर लीजिएगा, किसी के भी प्रोफाइल पे आप जाओगे ना तो आपको आई बटन दिखेगा। अब आई बटन पे आप क्लिक करोगे तो नीचे दिखेगा आपको यहाँ पे डिस्प्रिन मैसेज का ऑप्शन। अब डिस्प्रिन मैसेज पे आप क्लिक करेंगे ना तो आपको यहाँ पे 24 घंटा दिखेगा, 7 घंटा, 90 दिन और ऑफ का ऑप्शन दिखेगा। यदि आप 24 घंटे पे क्लिक कर देते हो ना तो अभी ये बंदे को आप मैसेज करोगे ना तो 24 घंटे के अंदर डिलीट हो जाएगा वो मैसेज। यदि आप 7 दिन पे क्लिक करके आप मैसेज करते हो ना तो 7 दिन के बाद मैसेज जो भी आप चैट करेंगे ना तो वो 7 दिन के बाद डिलीट हो जाएगा। और 24 घंटे पे क्लिक करोगे तो 24 घंटे के बाद जो भी आप चैट करोगे ना इसे, तो वो मैसेज 24 घंटे पे डिलीट होता जाएगा। तो ये रहा पहला ट्रिक जो आप कर करके आप किसी को भी मैसेज करोगे तो वो डिलीट हो जाएगा। तो ये रहा पहला ट्रिक। अब मैं दूसरा ट्रिक के बारे में बता देता हूँ जो सबसे इंपॉर्टेंट ट्रिक है। आपको थ्री डॉट में जाना है, आपको सेटिंग में जाना है, आपको चैट में चले जाना है। अब चैट में जाने के बाद आपको चैट बैकअप में जाना है। अब ये क्या है दोस्तों, आपको यहाँ पे ऑप्शन दिखेगा इन टू इन इनक्रिप्टेड का ऑप्शन दिखेगा। अब इस पे क्लिक करेंगे, इसको ऑन कर दीजिएगा। ऑन करिएगा तो यहाँ पे आपको पासवर्ड मांगेगा। पासवर्ड आपको छः कैरेक्टर डालना है और एक लेटर डालना है, ठीक है। यहाँ पे आप पासवर्ड डाल दीजिएगा। अब पासवर्ड डाल दीजिएगा तो आप पूछोगे इसका फ़ायदा क्या है, क्या इसका काम क्या है दोस्तों कि आपका चैट कभी ज़िंदगी में लीक नहीं होगा। यदि कोई बैकअप लेकर के आप अपने वो अपने WhatsApp पे शेयर भी कर लेता है आपके चैट को बैकअप लेकर के, तो वो नहीं पढ़ सकता क्योंकि पासवर्ड तो सिर्फ आपको पता है। तो इस तरह से आप पासवर्ड डाल सकते हो, कभी ज़िंदगी में आपका चैट ना हैक होगा ना लीक होगा, कुछ नहीं होगा, ना कोई पढ़ सकता है, क्योंकि जो भी बैकअप लेगा या कोई भी चैट को पढ़ने की कोशिश करेगा तो वो सबसे पहले पासवर्ड मांगेगा, तो आप यहाँ पे पासवर्ड डाल सकते हो, ठीक है। तो ये रहा दूसरे नंबर का ट्रिक। अब मैं आपको तीसरे नंबर का ट्रिक बता देता हूँ। आपको यहाँ पे दिखेगा बहुत सारा आपका यहाँ पे चैट दिख रहा है ना, तो आप इस चैट को गायब कैसे कर सकते हो, क्योंकि यहाँ पे आपको बहुत सारा चैट दिख रहा है, तो आप बहुत आसानी से गायब कर सकते हो। थ्री डॉट में जाना है, सेटिंग में जाना है, आपको चैट में जाना है, सबसे नीचे जाएंगे चैट हिस्ट्री दिखेगा, तो यहाँ पे दिखेगा और आर्चिव दिख रहा है ना, ऑल आर्चिव चैट, तो इस पर क्लिक करके ओके पे आप क्लिक कर देंगे ना, तो आप यहाँ पे देखना आपका सारा चैट यहाँ पे गायब हो गया। यहाँ पे गायब हो गया ना, एक भी चैट आपको नहीं दिखेगा। यदि आप फिर से चैट को लाना चाहते हो सारे चैट को, तो वैसे ही थ्री डॉट में जाना है, आपको चैट में जाना है, नीचे जाना है, आपको यहाँ पे आर्चिव के ऑप्शन दिखेगा, उस पर क्लिक कर दीजिएगा, तो यहाँ पे आपका सारा का सारा चैट आ जाएगा। तो ये रहा तीसरा ट्रिक। तो I hope दोस्तों आप लोगों को बताना कमेंट करके तीनों में से कौन सा सबसे ज़्यादा अच्छा ट्रिक लगा, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो आशा करता हूँ कि आज का वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा। वीडियो अच्छा लगा हो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। बाय।